नमस्कार, BiharNews देख रहे हैं आप। मैं हूं सुमन राज। मोकामा प्रखंड के ताजपुर गांव में हुए भीषण सड़क हादसे में 14 वर्षीय छात्र कन्हैया कुमार की हुई दर्दनाक मौत से बादपुर गांव शोक में डूब गया है। झारखंड में पुलिस सेवा में कार्यरत पिता प्रभांशु कुमार इस खबर के बाद गांव पहुंचे और गहरे शोक में डूब गए। पूरे परिवार पर मानो वज्रपात हो गया। गांव में लोगों की हालत भी काफी दयनीय हो गई है।
बादपुर गांव का कन्हैया कुमार, पिता प्रभांशु कुमार, कल मराची स्कूल, कल से स्कूल खुला था, पढ़ने के लिए गया, उधर से आ रहा था। इंग्लिश में साइकिल में हवा देने के लिए रुका, इसी बीच में पीछे से गाड़ी आया, छोटा गाड़ी, और 7 आदमी को रौंद डाला। उसमें 3 गो तो स्पॉटेड डेथ हो गया। उसमें कन्हैया कुमार, 14 बरस उम्र, बादपुर ग्राम का है। पिताजी का नाम प्रभांशु कुमार,
क्या करते हैं?
वो झारखंड पुलिस हैं, रांची में पोस्टेड हैं। और तब उनके उसके बाद हॉस्पिटल से हम लोग उनको सूचना दिए, तो आज सुबह आए हैं और लड़का तो रात हॉस्पिटल में ही डेथ कर गया था, वहीं पर स्पॉटेड।
गांव में क्या माहौल है?
गांव में पूरा गाँव में मर्माहत है। तो ये तो जैसा न हृदय विदारक घटना हुआ कि इसके लिए क्या कहना। 14 बरस का मात्र लड़का था, पढ़ने वाला, एकदम पूरे गांव का बहुत बहुत मातम है पूरे।
कुआं तो आपने बहुत देखा होगा, पर मीठे जल वाले कुआं संभवतः नहीं ही देखी होगी। बख्तियारपुर के सीढ़ी घाट गली स्थित श्री राधे कृष्ण मंदिर के ठाकुरबाड़ी में स्थित मीठे जल का कुआं अब अपने प्राचीन स्वरूप में वापस लाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। संभवतः बिहार का एकमात्र मीठे जल का ये कुआं आज भी चर्चा का विषय बना हुआ है। नगर विकास विभाग इसके पुराने स्वरूप को लौटाने का काम कर रही है।
के लिए खेलकूद का मैदान का निर्माण हो सके।
सर अभी इस मंदिर में प्राचीन कुआं है, अभी अवलोकन कर रहे थे, इसका क्या ये इतिहास?
इसका जो प्राचीन स्वरूप है उसी प्राचीन स्वरूप को लौटाने के लिए ये इस पर नगर विकास के द्वारा काम किया जा रहा है।
सर सर सर
इसी को हम लोग आज देखने आए थे कि इसको कैसे प्राचीन स्वरूप और ये प्राचीन मीठा जल का कुआं है, उसको प्राचीन स्वरूप को हम लोग बचाए रखें।
जी सर।
भागलपुर में नवगछिया में युवक के साथ एक लड़की और उसके गिरोह द्वारा वीडियो कॉल कर अश्लील बात करके वीडियो बनाने और फिर पैसे की मांग करने का मामला प्रकाश में आया है। पीड़ित युवक ने मामले की लिखित शिकायत पुलिस पदाधिकारियों से की है। इधर पुलिस पदाधिकारी ने मामले में कार्रवाई करने का आश्वासन भी दिया है।
क्या हुआ है घटना?
न्यूड फोटो से वीडियो कॉल करती थी, फिर ब्लैकमेल करने का मामला है।
कहाँ का है मामला?
ये अहमदाबाद बताती है।
क्या नाम आया?
नेहा राज।
क्या कह के भेजी है? कैसे बात संपर्क हुआ?
फेसबुक के माध्यम से।
कितना दिन पहले?
कब से बातचीत हो रही थी?
एक सप्ताह पहले से रिक्वेस्ट आया था, फ्रेंड लिस्ट में था, फिर रात में मैसेज आया, फिर व्हाट्सएप चैटिंग होना शुरू हो गया।
बातचीत कितने दिन से हो रही थी आपकी?
बस एक दिन से।
एक दिन से सिर्फ?
जी।
क्या ब्लैकमेलिंग हुआ?
फोटो वीडियो बना करके वायरल करने की धमकी देता।
पैसे की भी डिमांड की जा रही है क्या?
जी।
कितने पैसा मांगा?
5100 मांगा, फिर उसका जब नहीं दिए तो फिर सुबह कॉल करके कहता है हम डीएसपी बोल रहे हैं, आपका मामला आया हुआ है, आपको अरेस्ट किया जा सकता है।
कहाँ पर डीएसपी?
द्वारकापुर दिल्ली का। और व्हाट्सएप के ज़रिए से कॉल किया, वीडियो कॉल करके दिखाया कि हम डीएसपी हैं, देख लो, इस वजह से हम कॉल कर रहे हैं तुमको, बच सकता है तो बच जाओ, नहीं तो फिर तुमको अरेस्ट कर लिया जाएगा।
अभी कहाँ आए हैं?
अभी अनुमंडल आए हुए।
किस लिए?
आवेदन देने के लिए। डीएसपी सर को।
क्या नाम है आपका?
पंकज कुमार। मददपुर।
पिता?
शंकर सिंह।
नालंदा में साइकिल से पूरे विश्व की यात्रा पर निकले इंग्लैंड के कैंसर पीड़ित खिलाड़ी लोगों को जागरूक कर रहे हैं, जहां 27 देशों की यात्रा के बाद वे भारत पहुंचे। और वहीं इसी कड़ी में आज वे नालंदा पहुंचे, जहां उन्होंने नालंदा के प्राचीन भग्नावशेष का अवलोकन किया। इसके बाद वे चीन जाएंगे, जहां इनकी यात्रा संपन्न होगी।
Traveling from?
I'm cycling from London in the United Kingdom, and I'm going all the way to China. It's 30,000 kilometers through 30 countries, and I'm in Bihar, Nalanda right now.
कब से कर रहे हैं? कब से कर?
From when you started?
So I started this journey 2 years ago.
कहाँ कहाँ जाना है?
Where you have been? Which countries?
I've been through France, Germany, Austria, Turkey, Georgia, Kazakhstan, Pakistan, and now I'm here in India. So I've been through 27 different countries, and I'm going to be going to 30 in total and going to China.
पूरे इंडिया में ट्रेवल है?
हाँ, अभी इधर से घूम घूम कर you're going through the India, all states, crossing the states and going to China.
Yeah. So I've been through Amritsar, Ludhiana, Delhi, Agra, Gwalior, Varanasi, Patna, yeah, and now here and going on to Kolkata and then Assam.
क्या नाम है? क्या नाम है?
What is your name?
My name is Luke Grenfell Shaw.
किस पर्पस से यहाँ आया?
What's the main purpose for riding a cycle and coming here?
So 3.5 years ago, I was diagnosed with stage 4 cancer, and I didn't think I was going to live. But what I'm trying to do now is show that there is hope with cancer. You still can be active. You can still live your dreams. And so if you have cancer, if you know someone who's got cancer, you know, they can still do amazing things. You can still do amazing things. Go out and live well.
जो आप फॉरेनर को देखें, उनका नाम लूक है। वो आपका यूके से आए हुए हैं। वो करीब आपका 2 साल से साइकिलिंग करे, 2 साल से आपका यूके से निकले हैं और अभी तक आपका 27 कंट्रीज़ में घूम चुके हैं। और घूम के अभी करेंटली अभी इंडिया में है। और इंडिया में आपका अभी कलकत्ता सिटी होकर वहाँ से आपका और भी सिटी घूमकर उसके बाद वो चाइना जाएंगे। तो इनका मेन मोटिव है कि ब्रिस्टल से निकले हैं, ब्रिस्टल से निकल के बीजिंग जाना है जो चाइना में है। तो बेसिकली इनका कैंसर है, जो स्टेज 4 का कैंसर है अभी इनका। तो जब ये कैंसर था इनको पता चला 24 साल में, जब ये 24 साल का उम्र में थे इनको पता चला कि इनका कैंसर है। तो उसके बाद ये डिसाइड किए कि ऐसे घर पे नहीं बैठ के अपना टाइम झूठ मूठ का वेस्ट नहीं करके, जबकि किसी को हम उद्देश्य देंगे जिसको कैंसर रहने से भी आदमी बहुत कुछ कर सकता है और दूसरा कैंसर लोग को भी हेल्प कर सकता है। जैसे कि आपका ये साइकिलिंग कर रहे हैं, बट ये कैंसर लोग के लिए फंड रेज कर रहे हैं।
अररिया शहर के एक मशहूर ज्वेलरी दुकान की गहना ज्वेलर्स में चोरी की घटना को अंजाम दिया गया, जहां चोरों ने लाखों का गहना चोरी कर ली। बताया गया कि अररिया बस स्टैंड रोड स्थित इस ज्वेलरी दुकान में मार्केट के पीछे से चोर गैस कटर लेकर प्रवेश कर गए और शटर को काटकर दुकान में रखे सारे गहनों की चोरी कर ली। अनुमान है कि यह चोरी लगभग 50 लाख के करीब की है। वहीं घटना की सूचना मिलते ही अररिया एसपी अशोक कुमार सिंह सहित एसडीपीओ पुष्कर कुमार, डीएसपी सुबोध कुमार और नगर थाना पुलिस के सारे दल घटनास्थल पर पहुंचे और मामले की जांच में जुट गए हैं।
गहना ज्वेलर्स में जो घटना घटा है ये काफ़ी निंदनीय घटना है और इस तरह का घटना शहर के घनी आबादी के बीच हो जाना, जबकि बगल में आपका एसपी निवास भी मौजूद है, बगल में कोई कुछ ही गज के दूरी पर थाना है, तो कहीं ना कहीं इस तरह का जो घटना हुआ पुलिस के लिए बहुत बड़ा चुनौती है। और हम प्रशासन से मांग करेंगे कि 24 घंटे के अंदर में जो घटना घटा है उसकी उच्च स्तरीय जांच हो और दोषियों की गिरफ्तारी सुनिश्चित करे। हमारी मांग है जिला प्रशासन से।
क्या नाम हुआ?
मोहम्मद कमाल अहमद, पूर्व नगर पार्षद, वार्ड नंबर 25 अररिया।
4-5 आदमी थे, 2 बजे के आसपास इधर से एंट्री किए ये लोग।
अच्छा,
और आखिर पहले ये लोग कैमरा खाते हैं, उसके बाद तब ये लोग गेट का सर सारा सब एंट्री किए ये।
दुकान के अंदर का सारा सामान
अप्रॉक्स लगभग सारा सामान, एक एक सामान पूरा तहस नहस है और सारा सामान उठा के ले गए।
थाना से लोग आए हुए हैं, जांच कर चल रही है।
हाँ, सब लोग अंदर जाते हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम मोहम्मद अख्तर हुआ, मैं प्रोपाइटर हूँ।
लगभग कितने का संपत्ति का नुकसान हुआ कहना मुश्किल है।
इसका अभी कहना।
ठीक।
गहना ज्वेलर्स दुकान है अररिया मार्केट के अंदर, जो मार्केटिंग कॉम्प्लेक्स है। इस कॉम्प्लेक्स के पीछे से कुछ एक्सपर्ट चोर जो सारे गैस कटर और सारा जो प्रयुक्त साधन है वह लेके पीछे से एंट्री कर गए और गहने की दुकान में एंट्री हुई उनकी। जो मेन चेस्ट है उस पर उन्होंने उसको गैस कटर से काटने का प्रयास किया, लेकिन सफल नहीं हुए। काउंटर में रखे दैनिक जो ऑर्नामेंट्स थे छोटे छोटे, सिल्वर्स के, कुछ गोल्ड के, कुछ कैश भी थे जो काउंटर में थे, उसे लेकर निकल गए।
मोकामा प्रखंड के मारांची गांव अवस्थित सरकारी हाई स्कूल की चार दीवारी कार्य में आ रही बाधा को लेकर एक ग्राम सभा का आयोजन किया गया। इस ग्राम सभा में शामिल ग्रामीणों ने निजी भूमि का हस्तांतरण कर बाउंड्री कराने पर जोर दिया है। आपको बता दें कि पिछले कई माह से विद्यालय का बाउंड्री कार्य बाधित है। उत्तरी पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया गौरव कुमार की मौजूदगी में ग्रामीणों ने भूस्वामी से वार्ता कर समस्या के निदान पर बल दिया है। और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे BiharNews के साथ। नमस्कार।